हेलो, नमस्कार, जय हिंद। जीतने वालों को मेरा सलाम और जीतेगा वही जो विश्वास करेगा। कविकुल सीरीज़ के अंदर आज हम बात करते हैं मोहन राकेश साहब की। मोहन राकेश साहब की देखिए, इनसे संबंधित विशेष जो बातें हैं और साथ ही साथ इनका जो साहित्यिक परिचय, जो रचनाएं हैं परीक्षा में अक्सर पूछी जाती रही है, उनको हम देखेंगे। साथ ही जो ये सीरीज है या फिर अन्य कोई भी नोट्स हो, कोई भी कक्षा हो, जब तक कि आप नोट नहीं करोगे, जब जब तक कि आप लिखोगे नहीं स्वयं से, तो मात्र सुनने भर से, एक बार सुनने से कुछ होगा नहीं। लिख लोगे तो उससे है जो चीज़ें स्थायित्व है जो मस्तिष्क में ले लेगी, और लिखने से रटने की आवश्यकता नहीं पड़ती, धीरे धीरे मस्तिष्क में जो चीज़ें छपने लगती है। तो बात करते हैं मोहन राकेश की। जन्म के विषय में देखें तो जन्म इनका 8 जनवरी 1925 को अमृतसर पंजाब के यहाँ होता है। कब? 8 जनवरी 1925 को अमृतसर पंजाब के यहाँ। निधन हो जाता है इनका 3 जनवरी 1972 को। 3 जनवरी 1972 को न्यू दिल्ली में, नई दिल्ली के अंदर। पिताजी इनके करमचंद गुगलानी थे, पेशे से वकील थे, लेकिन साहित्य के अंदर भी इनकी बड़ी रुचि थी और उसी रुचि के कारण ये साहित्यिक प्रवृत्ति के अंदर जो आगे बढ़े। सर्वाधिक जो प्रसिद्धि मिलती है मोहन राकेश साहब को, वो एक नाटककार के रूप में और एक उपन्यासकार के रूप में, एक नाटककार और उपन्यासकार के <coughs> रूप में जो इनको सर्वाधिक प्रसिद्धि प्राप्त है जो होती है साहब। और परीक्षा में रचनाकारों से संबंधित आजकल यह सवाल भी पूछा जाता रहा है कि किस रचनाकार का संबंध किस काल से है। तो संबंध की अगर हम बात करें तो राकेश साहब का जो, मोहन राकेश साहब का जो संबंध है वो आधुनिक काल से है। किस काल से? आधुनिक काल से। और सर्वाधिक प्रसिद्धि पूछ ली जाए तो नाटककार और उपन्यासकार के रूप में इनको मिली साहब। एक पत्रिका का संपादन भी किया, सारिका का। समय पूछ ले तो उन्नीस सौ बासठ तिरसठ में। और ये पूछ लिए किस प्रकार की पत्रिका थी, त्रैमासिक थी, मासिक थी या साप्ताहिक थी। तो जो सारिका पत्रिका थी भैया, ये मासिक पत्रिका थी। किस प्रकार की? मासिक पत्रिका सारिका उन्नीस सौ बासठ तिरसठ। नाटककारों की हम बात करें तो जैसे कि मैंने ऊपर कहा कि प्रसिद्धि नाटककार और उपन्यासकार के रूप में मिली, तो बात करें तो हिंदी नाटकों में आप भारतेंदु हरिश्चंद्र का नाम आता है और जयशंकर प्रसाद साहब का नाम बड़े अदब के साथ लिया जाता है नाटककारों के विषय में। तो इनके बाद में हिंदी नाटकों में भारतेंदु और प्रसाद के बाद में अगर नाम आता है किसी का तो वो आता है इन्हीं का, यानी कि मोहन राकेश का नाम आता है। ठीक है। साहित्य के क्षेत्र में जो समकालीन लोग थे, साहित्य के क्षेत्र में इनके समय के जो लोग थे, इनको क्या नाम कहकर, क्या कहकर पुकारते थे? महानायक। साहित्य के क्षेत्र में पूछ लिया जाए समकालीन लोग मोहन राकेश को क्या कहते थे या क्या कहकर पुकारते थे, तो वो ध्यान में रखना, महानायक कहकर जो पुकारते थे या महानायक कहते थे।
अब चलते हैं हम मोहन राकेश की जो प्रमुख रचनाएं हैं उनकी तरफ। सबसे पहले आप लिखिए उपन्यास। उपन्यास कौन-कौन से लिखे और ये सारी की सारी जो रचनाएं हैं इम्पोर्टेंट है, जो प्रमुख है वही मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ, अक्सर पूछी जाती रही है। पहली रचना आती है यानी कि उपन्यास पहला आता है अंधेरे बंद कमरे। अंधेरे बंद कमरे, न आने वाला कल, अंतराल, नीली रोशनी की बाहें। अंधेरे बंद कमरे, न आने वाला कल, अंतराल, नीली रोशनी की बाहें, ये है मोहन राकेश की क्या उपन्यास। अब हम बात करते हैं कहानी संग्रह की। तो क्वार्टर, पहचान और वारिस, ये तीनों कहानी संग्रह हैं। इनमें कुल मिलाकर लगभग है जो फिफ्टी चौवन कहानियों, माफ़ कीजिए फिफ्टी फोर, चौवन कहानियों के तकरीबन देखने को मिलते तीनों संग्रहों के अंदर, क्वार्टर, पहचान, वारिस के अंदर। यात्रा विवरण इनका आखिरी चट्टान तक, यात्रा विवरण है इनका, लिखा इन्होंने आखिरी चट्टान तक। एक डायरी भी इनकी मिलती है मोहन राकेश की, मोहन राकेश की डायरी के नाम से, जिसका संपादन जो है अनिता राकेश के संपादन में ये लिखी गई, अनिता राकेश के संपादन में मोहन राकेश की डायरी। नाट्य कृतियाँ इनकी बड़ी प्रसिद्ध है। परीक्षा में इनकी नाट्य कृतियाँ मोहन राकेश की कई बार पूछी गई है, जिनमें लहरों के राजहंस पढ़ा है, आधे अधूरे और आषाढ़ का एक दिन। लहरों के राजहंस, आधे अधूरे, आषाढ़ का एक दिन, ये नाट्य कृतियाँ इनकी प्रमुख राकेश साहब की। एक आखिरी बात और देख लीजिए, इनके उपन्यासों अगर शैली पूछ ली जाए इनकी, तो इनके उपन्यासों, नाटकों, कहानियों, यात्रा वृत्तांतों में कौन सी शैली देखने को मिलती है? वर्णनात्मक। वर्णनात्मक शैली है जो डिस्क्रिप्टिव शैली देखने को मिलती है, डिटेल्ड। तो ये थे मोहन राकेश और मोहन राकेश से जुड़ी हुई इम्पोर्टेंट बातें। अच्छा लगा तो फिर लाइक कर दें, सभी बंधुओं को शेयर कर दें। पहली बार देखने वाले बंधु सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लें। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Kavi Aadi Ganesh Hindi नाम से टेलीग्राम चैनल है और अपनी एप्लीकेशन भी है। प्ले स्टोर पर आप सर्च जाओगे और सर्च करोगे Navsrijan Classes, यहाँ पर 1st ग्रेड hindi का सुपर हंड्रेड बैच चल रहा है, तो जाकर ज्वाइन कर सकते हो, अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। Navsrijan Classes नाम से जुड़े रहिए, जोड़ते रहिए।